अस्सलाम वालेकुम, वेलकम है आप सबका Reda food factory YouTube channel पर। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए बिल्कुल इजी और ऑथेंटिक स्पैगेटीज़ की रेसिपी लाई हूँ। वीडियो को स्टार्ट से लेके एंड तक वॉच करें ताकि रेसिपी की समझ आ सके।
मज़ीद अच्छी और मज़ेदार रेसिपी सीखने के लिए मेरे YouTube channel Reda food factory को सब्सक्राइब करें। पास में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें, यानी कि घंटी के निशान को दबा दें। इससे मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुँचे।
स्पेगेटीज़ बनाने के लिए जो जो हमें चीज़ें चाहिए पहले वो देख लेते हैं। आधा कप यहाँ पे मैंने ऑयल लिया है, तीन खाने का चम्मच लहसुन अदरक की पेस्ट, चार खाने का चम्मच Chilli sauce, तीन खाने का चम्मच टमाटो ketchup, तीन खाने का चम्मच सिरका, चार खाने का चम्मच Soya sauce. चिकन यहाँ पे मैंने उबला हुआ लिया, यानी कि boiled चिकन लिया है। इसको मैंने 25 मिनट के लिए उबाल लिया था पानी में नमक और काली मिर्च डालकर, और फिर इसके क्यूब्स कर लिए थे। सब्जियां मैंने प्याज, शिमला मिर्च और गाजर ली हैं। गाजर भी बारीक काटनी है, शिमला मिर्च भी और प्याज भी, तीनों सब्जियां मैंने एक एक कप ली हैं। नमक, मिर्च और दादर मिर्च, इसके अंदर सिर्फ यही तीन मसाले जाएंगे। नमक मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा लिया स्पैगेटीज़ उबालने के लिए। स्पैगेटीज़ मैं ये वाली यूज़ कर रही हूँ, इसमें से मैं 250 ग्राम्स इस्तेमाल करूँगी। बगैर टाइम वेस्ट किए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले एक बड़े साइज़ का पतीला लेंगे, इसके अंदर दो लीटर पानी डालेंगे, यानी कि जो spaghetti को उबालने के लिए पानी की ज़रूरत है ना, आपने उतना डाल लेना है। इसमें नमक डाल देंगे एक चम्मच, दो चम्मच मैं इसके अंदर ऑयल डाल रही हूँ। जो मैंने आधा कप ऑयल लिया था उसी में से मैं जो है ना स्पैगेटीज़ उबालूँगी, उसी को जो है ना मैं सब्ज़ी और चिकन फ्राई करने के लिए इस्तेमाल करूँगी। अब इसमें मैं स्पैगेटीज़ डाल रही हूँ, इसको मैंने तोड़ के नहीं डाला, डायरेक्ट डाल दिया है। अब आपने इसको आठ से नौ मिनट के लिए उबालना है हाई फ्लेम पर। आठ से नौ मिनट बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का नज़र आ रहा है, पानी अच्छे से पक रहा है, स्पैगेटीज़ boiled हो चुकी हैं। फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसको अच्छे से छान लेंगे। स्पैगेटीज़ मैंने उबाल के छान ली हैं। अब आप देख सकते हैं कि इसको मैं साफ़ पानी से धो रही हूँ, मतलब ठंडे पानी से आपने इसे धोना है। फिर एक चम्मच इसमें ऑयल डालना है, अच्छे से मिक्स करना है और इसे साइड पे रखना है। इस तरह स्पैगेटीज़ जुड़ती नहीं है, सही रहती हैं। चिकन को चिकन की तरफ आते हैं तो सबसे पहले अपनी प्यारी सी कढ़ाई में मैं तेल डाल रही हूँ, बाकी का जो बचा था ऑयल वो मैं इसमें डाल रही हूँ। लहसुन अदरक की पेस्ट डालेंगे, थोड़ा सा इसको सौते करेंगे तकरीबन एक दो मिनट के लिए, ताकि इसका लहसुन अदरक का जो कलर है लाइट ब्राउन सा आ जाए। तो जी इसका कलर देख सकते हैं लाइट ब्राउन हो गया है। अब मैं इसके अंदर चिकन शामिल कर रही हूँ। चिकन आपने हल्की से इसके अंदर फ्राई करनी है। मैंने उबली हुई चिकन इसलिए ली है, इससे एक बड़ा ही ज़बरदस्त सा जो है ना इसमें टेस्ट आ जाएगा और चिकन बहुत नरम होगा। अब इसमें मैं सारी सॉसेस डाल रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे।
चिकन को देखें, एक दो मिनट हो गए हैं पकते हुए और इसका बड़ा ही एक ज़बरदस्त सा कलर आ गया है और ऑयल छोड़ दिया इसने। इसमें मैं ज़रदा रंग डाल रही हूँ, इससे क्या होगा, इसमें बड़ा ही खूबसूरत चिकन में कलर आ जाएगा। अगर आप ज़रदा रंग नहीं डालना चाहते तो ना डालें। मैंने शुरू में Ingredients में भी इसलिए ज़रदा रंग नहीं बताया क्योंकि ये ज़रूरी नहीं है, ये ऑप्शनल है। अब देखें इसके अंदर सब्जियां जाएंगी, प्याज और गाजर मैं इसके अंदर डाल रही हूँ, शिमला मिर्च अभी नहीं डालेंगे। थोड़ा सा इसके अंदर पानी डालेंगे और इसको ढक्कन से ढककर आपने चार से पाँच मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर जो है ना पकने देना है। इससे क्या होगा कि जो सब्जियां हैं ना थोड़ी सी गल जाएंगी, क्योंकि गाजर जो होती है ना वो सख्त होती है। तो अब इसके अंदर मैं शिमला मिर्च डालूंगी ढक्कन हटाने के बाद, और आप देख सकते हैं कि सब चीज़ें कितनी खूबसूरत लग रही हैं, एक बड़ा ही अच्छा रंग आया हुआ है। अब देखें जी, हम शिमला मिर्च को फ्राई करेंगे तो साथ ही मैं टमाटो ketchup डाल रही हूँ और इसको अब मिक्स करके आपने जो है ना दो तीन मिनट के लिए पकने देना है ढक्कन दे के। और शिमला मिर्च पहले नहीं डालनी वरना कलर चेंज हो जाएगा। दो तीन मिनट बाद मैं इसका ढक्कन हटा रही हूँ। आप देख सकते हैं माशाल्लाह से कितनी ज़बरदस्त सब्जियाँ लग रही हैं। और अब अपने मसाले इसमें डालेंगे और मैंने कहा थोड़ी सी स्लोमो बना दूँ तो मसालों का ताकि अच्छा लगे। मसाले डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स किया है। हमारे मज़ेदार से मसाले और जो है ना अच्छे से मिक्स हो गए हैं, खुशबुएँ आ रही हैं। अब इसमें डाल देंगे स्पेगेटीज़। स्पेगेटीज़ देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं जुड़ी। अब आपने इसको मिक्स करना है, दो हथियार <laughs> ले लेने हैं, दो चमचे ले लेने हैं और इसे अच्छे से मिक्स करना है। और स्पेगेटीज़ मिक्स करना थोड़ा सा मुश्किल होता है लेकिन नामुमकिन भी नहीं होता। बस आपने इसको अच्छे से मिक्स करना है। और अब इसके अंदर मैं थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ। पानी इसलिए डाला है क्योंकि अगर आप नहीं डालेंगे तो जब हमने इनको दम देना है ना तो ये जल जाएंगी। थोड़ा सा पानी डाला है ताकि स्पेगेटीज़ जले नहीं। अब ढक्कन से इसको कवर कर दूंगी। बिल्कुल लो फ्लेम जिस पे चावलों को दम दिया जाता है उस पे आपने इसको दम देना है दस मिनट के लिए। इससे जो सब चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी। पूरे दस मिनट बाद मैं आपके सामने ढक्कन हटा रही हूँ। माशाल्लाह से आप देख सकते हैं हमारी ज़बरदस्त स्पेगेटीज़ तैयार हो चुकी हैं। एक ज़बरदस्त कलर आए हैं अंदर, देख सकते हैं चिकन सब्जियों के बिल्कुल परफेक्ट कलर है। थोड़ा सा मिक्स करेंगे, फ्लेम ऑफ करेंगे और सर्व कर लेंगे। आप देख सकते हैं बिल्कुल वैसी स्पेगेटीज़ बनी है जैसी आप लोग रेस्टोरेंट से जाके खाते हैं और इसका टेस्ट बहुत ही कमाल होता है। ज़रूरी नहीं होता कि आपने बहुत ज़्यादा मसाले डालने तभी जाके फ्लेवर आना है। ये जो स्पेगेटीज़ है इसमें इतने ही मसाले जाते हैं जितने मैंने आपको बताए हैं और आपने अपनी तरफ से ज़्यादा नहीं डालने वरना टेस्ट ख़राब हो जाएगा। स्पेगेटीज़ तैयार है, मैं यहाँ पे टेस्ट कर रही हूँ।
आपको मैं ये बताना चाहूँगी कि जो स्पैगेटीज़ है ना, इसको जब आप बनाएंगे ना और टेस्ट करेंगे तब आपको इस बात का अंदाज़ा होगा कि स्पैगेटीज़ ज़्यादा मसालों से नहीं बनती। परफेक्ट टेस्ट था, परफेक्ट हर चीज़ थी। आप लोग ये रेसिपी लाजमी ट्राई करें और मुझे फ़ीडबैक लाजमी दीजिएगा कमेंट बॉक्स में कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। और मुझे दुआओं में याद रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।